नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Technical Ayush में। दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर आपके पास iphone है तो 2023 में आप iphone में बेस्ट कैमरा सेटिंग कैसे कर सकते हैं, तो इस वीडियो में आपको यही बताने वाला हूं। तो अभी आप कैमरा अगर ओपन करते हैं तो आपको नॉर्मल सेटिंग्स दिखेगी, जैसे कि वीडियो रिकॉर्डिंग में जाते हैं या कहीं भी, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मेरा पहले से ही फोर के और थर्टी एफ पी एस पे सेट है। तो मैं आपको आज यही बताने वाला हूँ कि आप बढ़िया सेटिंग, सबसे बेस्ट सेटिंग कैसे कर सकते हैं कि आप जब भी वीडियो रिकॉर्डिंग या फोटो खींचेंगे तो आपको बढ़िया क्वालिटी में मिलेगा। तो सबसे पहले आपको सेटिंग्स पे जाना है, फिर आपको यहाँ पे नीचे स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद आपको यहाँ पे कैमरा सर्च करना है, तो आपको नीचे थोड़ा कैमरा मिल जाएगा, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। कैमरे में आपको जाना है तो यहाँ पे आप फॉर्मेट्स में आइएगा, तो यहाँ पे मैंने मोस्ट पे सेलेक्ट किया तो आप मोस्ट पे कर दीजिएगा। फिर यहाँ पे जो रिकॉर्ड वीडियो है मैंने यहाँ पे फोर के थर्टी एफ पी एस किया है, जैसा कि मैंने दिखाया था वहाँ से आप वीडियो में जाके उसको चेंज भी कर सकते हैं। और यहाँ पे जो ऑटो एफ पी एस है मैंने यहाँ पे थर्टी एफ पी एस सेट कर रखा है, तो आप यहाँ पे ये देख सकते हैं। फिर आपको मैं बैक करके दिखाऊं तो मैं जरा जो ये जो स्लो मोशन है, आप कोशिश करिएगा कि टेन एट्टी पे या फिर आप चाहे तो सेवन ट्वेंटी पे भी कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे टेन एट्टी पे लेके चल रहा हूँ ताकि जो रिकॉर्डिंग हो बढ़िया से बढ़िया रिकॉर्डिंग यहाँ पे आपका स्लो मोशन भी हो जाए। और जो मेरा साउंड का जो है कि मतलब स्टूडियो साउंड मतलब दोनों तरफ से साउंड लेगा, तो मैंने इसको ऑन कर रखा है। आपको यहाँ पे देखा है तो यहाँ पे अगर आप इस इस सेटिंग में आते हैं तो आपको यहाँ पे नाइट मोड को ऑन रख लेना है और आपको लाइव फोटो भी ऑन कर लेना है। और आप यहाँ पे कैमरा मोड भी चाहें तो ऑन कर सकते हैं, और जैसा कि ऑटोमेटिकली फ़ोटो को रीसेट कर सकता है। तो यहाँ पे ये नॉर्मल सेटिंग्स है तो इसको आप ऑन कर लीजिएगा। और यहाँ पे स्कैन क्यू आर कोड ज़रूर ऑन कर लीजिएगा। इससे क्या होता है कि आप कैमरे से अगर किसी भी क्यू आर कोड को स्कैन करते हैं तो ये पूरा स्कैन कर लेगा। और यहाँ पे यूज वॉल्यूम आपको दिखेगा स्कैन क्यू आर कोड के ऊपर, तो आपको वो सेलेक्ट कर लेना। इससे क्या है कि वॉल्यूम बटन से भी आप फोटो सिंपली क्लिक कर सकते हैं। और फिर आपको यहाँ पे शो डिटेक्टेड टैक्स यहाँ पे इसको भी ऑन कर लेना है। इससे क्या होगा कि कहीं भी लिखा हुआ चीज़ अगर है तो कैमरे में आपको अच्छे से शो हो जाएगा और उसको आप कॉपी भी वहाँ से कर सकते हैं। फिर यहाँ पे आपको यहाँ पे आपको मिरर फ्रंट कैमरा दिखेगा, तो इसको ऑन कर लेना है। और बाकी सारी जो सेटिंग है आपको सेम टू सेम ऐसे ही कर लेना है। और आपको नीचे लेंस करेक्शन है और ये जो शूटिंग्स है, फास्टर शूटिंग पोजीशन, ये सारी चीज़ें आपको ऑन कर लेनी है। ये best and best camera setting है। ये मेरा iphone 13 है। आपका अगर iphone 14 या प्रो मॉडल है तो उसमें और भी अच्छे सेटिंग्स मिल जाएंगे देखने के लिए। तो आप ये बहुत ही अच्छा सेटिंग है, आप ऐसा कर सकते हैं। कुछ भी दिक्कत अगर आती है तो आप हमें कमेंट करिए, Instagram पे फॉलो करके मैसेज भी कर सकते हैं। अगर आपके पास iphone है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि iphone से रिलेटेड आपको नोटिफिकेशन मिलती है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद। आपको कुछ भी प्रॉब्लम हो तो आप हमें नीचे कमेंट कर सकते हैं।